हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Aman Analysis में। तो दोस्तों, आज का ये जो वीडियो है ये एक तरीके से एक अपडेट होगा on UPSC NDA exam postponement. और दोस्तों, मेरे ख्याल से आपको ये सब चीज़ें जाननी चाहिए और मेरा काम है आपको बताना। तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखना, अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करना। तो दोस्तों, आप देख सकते हो आर्टिकल करियर 360 का आर्टिकल है ये कि UPSC aspirants demand postponement of upcoming civil services prelims. क्या है पूरी रिपोर्ट? यह है कि सीनियर एडवोकेट ने सुप्रीम कोर्ट में of India has recently written a letter to the Union Public Service Commission to postpone the civil services prelims examination. As per the letter, due to coronavirus situation in the country and floods in some parts of the country, it will be very difficult for candidates to appear for the examination. इसमें भले ही सिविल सर्विसेज की बात चल रही है, लेकिन इस आर्टिकल में NDA exam की भी बात की गई है, जो कि अब लगभग, आ, अब हम एक तरीके से 15 डेज से भी कम दिन बाकी हैं आपकी एग्ज़ाम होने के लिए। लेकिन ये सब बात की गई है कि बहुत सारे जगहों में बाढ़ आया हुआ है, बिहार के कुछ इलाकों में, असम में, तो वहाँ के जो बच्चे हैं वो किस तरीके से अपने एग्ज़ाम देने के लिए पहुँचे हैं, ये एक बहुत बड़ा सवाल है जो कि इन्होंने लेटर के थ्रू यूपीएससी को भेजा है और यूपीएससी का भी जवाब आना बाकी है इसके ऊपर। इसके साथ साथ आपको मैं बता दूँ कि आप देख सकते हो कि जेई नेट नीट के एग्ज़ाम के लेकर जो सेंटर पे बहुत प्रेशर बनाया जा रहा है। BJP leader Subramanian Swamy writes to PM Modi, list 13 reason for postponement of exams. यानी कि पूरा एक तरीके से हर कोई डिमांड कर रहा है कि एग्ज़ाम अभी ना करवाया जाए, एग्ज़ाम अभी ना करवाया जाए। बहुत से ऐसे लीडर्स, बहुत से ऐसे संस्था, इनफैक्ट बहुत सारे ऐसे टीचर्स भी हैं जो एग्जामिनेशन को पोस्टपोन करने की मांग कर रहे हैं। और एक तरीके से ये सब आप लोग स्टूडेंट्स के लिए हो रहा है, ठीक है। तो इसमें अलग-अलग सबकी अब धारणा है, अलग-अलग सबके विचार हैं, सबके थॉट्स हैं, तो हम लोग किसी के थॉट्स को कुछ कह नहीं सकते, कुछ कह, अ, बस हमको क्या करना है, हमको अपडेटेड रहना है, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, और उसके साथ-साथ अपनी प्रिपरेशन पे ध्यान देना है। आप उन बच्चों से आगे निकल जाओगे जो ये बच्चा सोचता रहेगा कि पोस्टपोन हो जाए, पोस्टपोन हो जाए। अगर एग्ज़ाम हो गया तो वो बच्चे जो पोस्टपोन सोच के रखा है वो तो एग्ज़ाम नहीं ढंग से देगा, नहीं देगा, और आप दे सकोगे अच्छी तरीके से, ठीक है। तो पढ़ाई पे भी ध्यान दो, अपना कंसेप्ट को क्लियर रखो कि क्या-क्या चीज़ें चल रही है अपने आपके सराउंडिंग्स में, और बस यही अपडेट देना था आपको, ठीक है। चलता हूँ मैं, जय हिंद, जय भारत।